नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज एक बहुत ही क्रिटिकल सब्जेक्ट लेके बातचीत करेंगे। आ, ध्यान से देखिए, जो लोग एक्चुअली ये काम में लगेगा उन लोगों का जिसका eight in eight out sound card नहीं तो उसके उससे भी ज़्यादा सिक्सटीन इन सिक्सटीन आउट इस टाइप का कुछ साउंड कार्ड है, और जिन लोगों का प्रोफेशनल स्टूडियो है उन लोगों के लिए ये पर्टिकुलरली ये चीज़ लगेगा, ज़्यादातर यही लगेगा। आ, मतलब आ, आज थोड़ा राउटिंग के बारे में बातचीत करेंगे। तो जैसे कि होता है, हमको बहुत सारा लोग क्वेश्चन किया है, सर जब हम लोग स्टूडियो में काम करेंगे तो उस टाइम में एक ही साथ आ, हम लोग आ, कैसे देंगे। हम थोड़ा सा ड्राइंग कर रहे हैं, सिचुएशन क्या होगा। जैसे कि ये दो रूम है, इसमें एक रूम है, ये एरिया है और मिडिल से हम लोग ये डिवाइडेड कर दिया है। तो ये वाला मिक्सिंग रूम है और ये वाला फ्लोर है, आप लोग बोल सकते हो फ्लोर, एफ एल लिख रहा है। तो ये फ्लोर में म्यूजिशियन लोग बैठा है, पर्टिकुलरली रिकॉर्डिंग का टाइम पर सभी का हेडफोन चलेगा और फ्लोर में दो स्पीकर भी होता है, मतलब आउटपुट में सुनने के लिए। और ये जो मिक्सिंग रूम है उसमें भी दो स्पीकर होता है at a time input output को सुनने के लिए, ठीक है। इधर जो बैठा हुआ है ये भी सुन रहा है, इधर जो हेडफोन में दिया हुआ है ये लोग भी सुन रहे हैं, नहीं तो हेडफोन खोल के इसका इधर से सुन रहा है, ठीक है। मतलब मल्टीपल जगह से सेम आउटपुट निकालने के लिए ये हम लोगों को यूज़ करना पड़ेगा और स्टूडियो में ये लगता ही है, क्योंकि बार बार हम लोग हम लोग तो जैक चेंज नहीं करेंगे, जैसे कि आउटपुट तो एक ही हो रहा है, वन टू से आउटपुट निकाल रहा है। तो आउटपुट निकालने से पहले इसका क्या मतलब रेडी क्या हुआ है, जो सिंगर जो म्यूजिशियन लोग बजाया है, जो सिंगर गाना गाया है, तो उनको एक बार सुनाना, जैसे कि मिक्स होके ऐसा लग रहा है हेडफोन में सुनकर देख लो, आप लोगों का स्पीकर में सुनना नहीं पड़ेगा, बाद में स्पीकर में सुन लेना, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका बारे में हम लोग थोड़ा सा बातचीत करेंगे। तो नॉर्मली इसका कंडीशन क्या है, minimum two in two out sound card का ऊपर होना चाहिए। जैसे कि हम फोर इन फोर आउट में नहीं जा रहे, सिक्स आई सिक्स कर सकते हो, एट आई एट ये भी हो सकता है। उसके बाद तो उससे भी बड़ा, जैसे कि सिक्सटीन इन ट्वेल्व ऐसा ऐसा करके भी होता है, साउंड कार्ड होता है बहुत बड़ा, मतलब स्टूडियो के लिए। तो इनपुट आउटपुट चैनल जिसका ज़्यादा है उनके लिए हम लोग बातचीत कर रहे हैं। तो चलिए चालू करते हैं कैसे हम लोग इसको करेंगे। mixer में चला जाता है, ठीक है, एफ थ्री प्रेस करते हैं, mixer में चला गया, थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं mixer को। हम लोग यूज़ करेंगे CUE Mix. CUE Mix क्या होता है, कोई भी ट्रैक का ई बटन में अगर आप लोग क्लिक करोगे, जैसे कि हम लोग फिर से दोबारा mixer में इधर से चला आते हैं, ई बटन, कोई भी ट्रैक का ई बटन में क्लिक करोगे तो हम लोगों को दो ऑप्शन मिलता है, जैसे कि एक सेंड मिलता है और एक क्यू मिलता है, ठीक है। क्यू चार अलग अलग होता है, और सेंड भी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ होता है और इंसर्ट ज़्यादा होता है। तो सेंड होता है, क्यू होता है और इधर इंसर्ट होता है और स्ट्रिप होता है, चैनल स्ट्रिप हम लोग बोल सकते हैं। अभी ये इंसर्ट के अंदर दो पार्ट होता है, इंसर्ट होता है, राउटिंग होता है। राउटिंग के बारे में बातचीत हम लोग बाद में करेंगे। तो हम लोग ये क्यू के बारे में बातचीत कर रहे हैं पहले। क्यू हम लोग कैसे आउटपुट करेंगे पर्टिकुलरली एक ही साउंड कार्ड से। तो डिज़ाइन ड्राइंग जो होगा, जैसे कि ये साउंड कार्ड का आउटपुट चैनल है, ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ऐसा ऐसा टाइप का आउटपुट चैनल है, ठीक है। तो एक दो आउटपुट चला जाएगा एक स्पीकर में, ठीक है। अभी तीन चार जो है ये चला जाएगा एक हेडफोन एम्पलीफायर में, जिसके अंदर इनपुट हो जाएगा, उधर से आउटपुट का मिल जाएगा। जैसे कि इनपुट हो गया और इधर से आठ आउटपुट मिलेगा मिलेगा, ठीक है। पाँच छः ये हो गया आपका जो आउटर स्पीकर है, मतलब सिंगर लोग जो जगह पर बैठ के गाना गा, गा रहा है उसका एक आउटपुट स्पीकर है, उसमें चला जा रहा है, ठीक है। और अभी बचा हुआ है दो, अगर आठ आठ का हिसाब से अगर करेंगे तो ये हम लोग ऐसा कर सकते हैं जैसे कि कोई दूसरा कोई स्पीकर आउटपुट के लिए कर सकता है, नहीं तो दूसरा कोई आ, एक साथ चैनल को आउटपुट करने के लिए कर सकते हैं। मतलब ये हम लोगों का हाथ में है अभी भी। तो चलिए ड्राइंग ऐसा है, इसका हिसाब से हम लोग इसको काम करेंगे। तो किधर किधर दिया हुआ है, ये है हम लोगों का mixer. पहले जो काम करना पड़ेगा वो काम क्या है ना, ये जो बटन है, ये राइट साइड में जो बटन हम क्लिक कर रहे हैं, ठीक है, ये बटन में आप लोगों को क्यू सेंड्स को एनेबल करना पड़ेगा। नॉर्मली क्यू सेंड्स एनेबल रहता नहीं है, क्यू सेंड्स को एनेबल करना पड़ेगा। जब आप लोग एनेबल करोगे तो नीचे नीचे का पोर्शन में क्यू एनेबल्ड हो गया, ठीक है। अभी हम लोग चला जाएंगे ऑडियो कनेक्शन में चला जाएंगे। ऑडियो कनेक्शन के अंदर नॉर्मली कंट्रोल रूम आउटपुट जो होता है, कंट्रोल रूम जो होता है, उसके अंदर हम लोग ऐड चैनल करके क्यू ले लेंगे। Add cue, Q one, stereo output. Output कुछ देर आउटपुट तभी हम लोग देखेंगे क्योंकि हमारा दो आउटपुट ही है। तो आप लोग ये जो मॉनिटर जो है इसमें वन टू होगा, बाकी थ्री फोर होगा, फाइव सिक्स होगा, सेवन एट होगा, ठीक है। तीनों क्यू में अलग अलग आउटपुट हो जाएगा। तो और एक क्यू ले लेते हैं, इसका क्यू टू हो गया, और एक क्यू ले लेते हैं, इसका क्यू थ्री हो गया। चार क्यू हम लोग ले सकते हैं। तो एक नंबर वन क्यू में हम लोग इसका तीन चार करेंगे, नंबर टू क्यू में देखिए हम इसको पूरा ओपन करके रखते हैं, अभी एक हो गया, दो हो गया, ठीक है, और एक क्यू टू, इसमें तीन होगा, चार होगा, इसमें पाँच होगा, छः होगा, इसमें सात होगा, आठ होगा। अभी ये दो वाला क्यू चला जाएगा हेडफोन एम्पलीफायर में, मतलब इधर इधर इनपुट में चला जाएगा, और ये जो हेडफोन आउटपुट जो होता है सभी म्यूजिशियन लोगों का कानों में चला जाएगा, हेडफोन में चला जाएगा, ठीक है। पाँच छः जो है, पाँच छः ये स्पीकर में चला जाएगा। अगर हेडफोन यूज़ नहीं करेगा तो दो स्पीकर में दो अलग अलग आउटपुट चला जाएगा। और सात आठ बचा हुआ है, इसमें हम लोग कोई भी जगह पर यूज़ कर सकते हैं, पूरा मल्टीपल मिक्सिंग को वो पर्टिकुलर जगह पर राउट करने के लिए कर सकते हैं। हो गया। अभी चलिए, अभी क्या सेटिंग करना पड़ेगा। अभी सेटिंग का क्या है, इधर जो देखिए क्यू हम लोग लिए है, तीनों क्यू अलग अलग करके आ गया है, कंट्रोल रूम में आ गया। कंट्रोल रूम एक डिफ़िकल्ट जगह है, जो जगह पर ठीक से हम लोग अगर समझ समझ के नहीं करेंगे तो आ, दिक्कत हो सकता है। अगर हम लोगों को समझ में आ जाएगा तो इससे बढ़िया कोई चीज़ है ही नहीं, बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अभी control room Q one, Q two, Q three तो आ गया। अभी हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, हम लोगों का जो मेन है, ये वाला जो मेन है और ये जो मोनिटर्स है और ये प्रीसेट जो है, मतलब डाउन मिक्स प्रीसेट्स, इसमें हम लोग नहीं जाएंगे, हम लोग मॉनिटर में जाएंगे। मॉनिटर में इधर अगर हम लोग राइट क्लिक करेंगे, सॉरी पहले तो हम लोगों को ये काम करना पड़ेगा, ऑल चैनल को सिलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। पहले हम इसको सिलेक्ट करेंगे, ट्रैक को, एक नंबर ट्रैक को सिलेक्ट करके लास्ट को सिलेक्ट कर लेते हैं, इंक्लूडिंग fx चैनल, ठीक है, सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद हम लोग ये जो जगह पर राइट क्लिक करेंगे, ऑल क्यूज में जाएंगे। देखिए चार पाँच पाँच छः अलग अलग पार्ट है। पहला पार्ट जो है change cue send level, use current mix level, use current pan setting, active cue sends, deactive cue sends, reset cue sends. पहले तो एक्टिव करना पड़ेगा क्यू को। जब हम लोग एक्टिव करेंगे इधर एक विंडो आ जाएगा, are you sure you want to active all the cue sends, हम लोग इनेबल करेंगे। तो जब भी इनेबल करेंगे नीचे में क्यू का ऑप्शन चला है। अभी तो ये करने से होगा नहीं, क्योंकि हम लोग मिक्स किया है, कोई वॉल्यूम नीचे है, कोई वॉल्यूम ऊपर है, ऊपर में है, कोई पैनिंग किया हुआ है, कोई लेवल लेवल को एडजस्ट किया हुआ है, तो ये सब तो हम लोग किया है। तो इसीलिए नेक्स्ट ऑप्शन जो हम लोग जाएंगे, पहले जाएंगे यूज़ करंट मिक्स लेवल, मतलब जो अभी हम लोग हम लोगों का जो स्टूडियो का अंदर से सुन रहे हैं, मतलब स्टूडियो का जो स्पीकर से सुन रहे हैं, उसका करंट मिक्स लेवल हम लोग सेट करेंगे करेंगे तो देखिए क्यू जब एक्टिव करेंगे क्यू लेवल चेंज हो जाएगा। क्यू लेवल चेंज हो गया कुछ कुछ जगह पर, देखिए एकदम आप लोग देख पा रहे हो बेसिकली जिसका जो लेवल है वो लेवल में सेटिंग हो गया। अभी ये हम लोग करेंगे use current pan mix pan pan भी करेंगे, करंट पैन सेटिंग इसको भी करेंगे, असाइन कर देंगे। तो जो हम लोग पैन किया है वो वाला भी पैनिंग सेटिंग हो जाएगा। अभी हम लोग क्या करेंगे, देखिए ये जो जगह है मिक्स लेवल, मिक्स है C one, C two, C three, C four हम लोग लिया नहीं है। तो अगर हम लोग सी वन को करें तो सी वन में राउट होगा जितना सारा साउंड्स है। सी वन में हम लोग किया था हेडफोन एम्पलीफायर, ठीक है। तो हेडफोन ये जो सी वन में गया है ये हेडफोन एम्पलीफायर में गया है, तीन चार चैनल से गया है, इनपुट में घुस गया है तीन चार चैनल। और इधर जो आउटपुट है, जैसे कि हेडफोन आउटपुट जो है, सभी अलग-अलग म्यूजिशियन लोगों का पास चला जाएगा। एक चला गया, एक चला गया, एक चला गया, एक चला गया, सब सब लोग सुन रहे हैं। जो मिक्स हमने बनाया है, पर्टिकुलरली जो मिक्स हम लोगों ने बनाया है, पूरा मिक्स को सुन रहा है, ठीक है। हम लोगों का स्पीकर में भी हो रहा है और क्यू से भी आउटपुट हो रहा है। अगर हम लोग दो करें तो दो में क्या है, हम लोग किया है पर्टिकुलर जो म्यूजिशियन लोगों का घर, मतलब म्यूजिशियन जो फ्लोर में पर्टिकुलरली जो फ्लो, फ्लोर में स्पीकर सेटिंग है तो वो स्पीकर्स में बजेगा। अगर क्यू थ्री करेगा तो क्यू थ्री में क्या है, नॉर्मली हम लोगों का जो अंदर का जो स, ये है, जैसे कि रिकॉर्डिंग रूम में जो है उसमें अगर हम लोग सुनना चाहते हैं अलग करके तो क्यू थ्री सी थ्री कर देंगे। तो अभी देखिए ये तीनों का क्यू अलग अलग करके दिया हुआ है। कोई भी क्यू को हम लोग मिक्स में जा डाल सकते हैं, मतलब मिक्स को कर देंगे। जैसे कि नंबर थ्री जो क्यू है वो मिक्स चैनल से निकल रहा है और बाकी नंबर वन और टू क्यू से निकल रहा है। मतलब ये जो मिक्स किया है वो एक एक हेडफोन में जा रहा है और एक आ, दूसरा स्पीकर्स में जा रहा है। और हम घर से, मतलब हम घर से मतलब क्या है, हमारा जो डेड रूम जो होता है तो वो पर्टिकुलरली जगह से हम लोग सुन रहे हैं। हम लोग जो मिक्सिंग रूम जो है, मिक्सिंग सॉरी मिक्सिंग रूम से हम लोग सुन रहे हैं। अगर हम क्यू कर देंगे तो क्या है, क्यू में अगर सेटिंग कर किया होगा तो क्यू में हम लोग सेटिंग कर सकते हैं। तो ये वाला इतना इजी है, इतना इफेक्टिव है, आप लोग अगर यूज़ करोगे तो नॉर्मली सभी के लिए नहीं लगेगा। हम बार बार ही ऐसा बोल रहे हैं, सभी के लिए नहीं नहीं लगेगा। तो कि क्यू का अलग से आप लोग मेट्रोनोम भी सेटिंग कर सकते हो, मेट्रोनोम का लेवल भी एडजस्ट कर सकते हो, ये वाला भी कर सकते हो। और क्यू का जब क्यू में सेटिस्फाइड हो जाएगा, क्यू सेटिंग्स में करने का बाद जब लोग सुनेगा, मतलब जो लोग म्यूजिशियन लोग जो बजाए हैं और जो सिंगर गाना गाया है, वो लोग अगर सेटिस्फाइड हो जाएगा तो आप लोग मिक्स कर दो, पर्टिकुलर वही लेवल पर मिक्स कर दो, आप लोग अलग से कुछ करना ही नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो एक साउंड कार्ड लेके जिसका आउटपुट एट आउटपुट है, तो एट आउटपुट से हम लोग आउटपुट चैनल को बहुत ही आसान तरीके से Cubase 13 से हम लोग इसको राउट कर सकते हैं। और Cubase ओनली Cubase 13 नहीं, Cubase 12 से भी कर सकते हैं, प्रॉब्लम नहीं है कुछ। मगर Cubase 12 में ये ऑप्शन है कि नहीं है पहले हमको देखना पड़ेगा। हम कंफर्म नहीं बोला क्योंकि इस टाइप का ट्यूटोरियल हम दिया नहीं है, इसमें ये वाला जो क्यू ऑप्शन डेफिनेटली होगा, फिर भी हमको एक बार चेक करके बोलना पड़ेगा।
जब हो जाएगा इसको डीएक्टिव क्यू कर कर दो, क्यू सेंड्स डीएक्टिव कर दो, रीसेट क्यू सेंड्स कर, कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद हो जाने के बाद जब मिक्स हो जाएगा तो अच्छा मिक्सिंग करने का ये भी एक बहुत अच्छा तरीका है, क्योंकि क्यू में ओनली म्यूजिशियन लोगों को सुनाने के लिए भी नहीं होता है। क्यू में हम लोग ये भी देख, देख सकते हैं, जैसे कि जो गान गाना का रीमेक हम लोग बना रहे हैं, नहीं तो जो लेवल में हम लोग रीच करना चाहते हैं पर्टिकुलरली अगर स्पॉटिफाई में हम लोग देना चाहते हैं, यूट्यूब में देना चाहते हैं, तो यूट्यूब में किस टाइप का लेवल एक अच्छा गाना का होता है उसका भी रेफरेंस हिसाब से हम लोग CUE Mix को यूज़ कर सकते हैं। तो इसका भी ट्यूटोरियल दिया हुआ है ऑलरेडी, पहले भी दिया हुआ है। तो अगर आप लोग इसको करोगे तो इसमें बहुत ही सुविधा में, मतलब बहुत ही आसान तरीके से आप लोगों का मिक्स कर सकते हो। और जितना सारा लोग स्टूडियो के अंदर है सभी का रिक्वायरमेंट फुलफिल कर सकते हो एकदम वन क्लिक से। जैसे कि हम लोग बोल सकते हैं ना, एक बड़ा वाला मिक्सचर, एक डिजिटल mixer में जो हम लोग काम करते हैं उस टाइप का काम भी बन जाएगा। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video. ये वीडियो एक्चुअली हमारा पसंद का वीडियो है, हम दिया है। कैसा लगा है आप लोगों को, आप लोग थोड़ा कमेंट करके बोलना। हमको लगा, मतलब लग रहा था इस टाइप का ट्यूटोरियल एक देना चाहिए, क्योंकि स्टूडियो से बहुत सारा कॉल आ रहा है हमारे पास, तो हम कॉल उठा नहीं पा रहे, क्योंकि आ, हम वो लोगों को रिक्वेस्ट करेंगे। देखिए हम जो नंबर दिया है पर्टिकुलरली नंबर पर व्हाट्सअप ही है, उसका कॉल फैसिलिटीज़ है नहीं, तो इसीलिए आप लोग हमको व्हाट्सअप करिए, उसका हिसाब से हम व्हाट्सअप में आ, आप लोगों का क्वेरीज देख के एक ट्यूटोरियल बना देंगे। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video. Next video में मिलते हैं, तब तक के लिए जो नया है हमारा चैनल में, हमारा रिक्वेस्ट है please subscribe my channel, share the video link, और उसका साथ साथ एक लाइक कर देना अगर वीडियो अच्छा लगा है तो। Thank you.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए साउंड नॉलेज को और करें अपने Music Composition का सपना साकार। Download the app now.